तो दोस्तों आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं 2021 में आई मूवी BellBottom को। इसकी आईएमडीबी रेटिंग है 6.3 आउट ऑफ 10, जो कि मूवी के हिसाब से ठीक ही है। मैं मूवी को एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो नीचे लाल कलर से लिखे सब्सक्राइब को दबाकर ग्रे कर दें। इससे आप हमारे चैनल से जुड़ जाएंगे और आने वाली वीडियोस को देख पाएंगे। और जिन्होंने सब्सक्राइब करा हुआ है उनका बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोग ऐसे ही चैनल से जुड़े रहिए, मैं आपके लिए वीडियोज लाता रहूंगा। और अगर आप मेरे थोड़ा और करीब आना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मूवी की शुरुआत में हमें 1971 के इंडिया के बारे में बताया जाता है कि उस समय भारत और पाकिस्तान के रिश्ते थोड़े बहुत अच्छे हो गए थे, लेकिन उस टाइम देश के अंदर ही कई एंटी नेशनल ऑर्गेनाइजेशन बनती जा रही थी। अब देश को बाहर से नहीं बल्कि अंदर ही पल रहे एंटी नेशनल से खतरा होने लगा था। उन सभी ऑर्गेनाइजेशन के लोग दिन ब दिन प्लेन्स को हाईजैक कर रहे थे और सिविलियंस को छोड़ने के लिए किसी आतंकवादी या पैसे देने की डिमांड करते थे। देश की कोई भी फोर्स या इंटेलिजेंस एजेंसी ये सब होने से रोक नहीं पा रही थी, लेकिन फिर एक दिन कुछ ऐसा हुआ जिससे सब कुछ बदल गया। अब सीन 1984 में शिफ्ट होता है, जहां हम एयर इंडिया के प्लेन को देखते हैं जो कि दिल्ली से श्रीनगर जा रहा होता है। प्लेन में सवार सभी लोगों के लिए एक नॉर्मल दिन ही था, लेकिन कुछ ही देर में उन सबका दिन बहुत बुरा होने वाला था। प्लेन में सवार कुछ आदमी एकदम से बंदूक लेकर खड़े हो जाते हैं और प्लेन हाईजैक हो गया है कह के चिल्लाने लगते हैं। कोई अगर होशियारी करने की कोशिश करता तो वो उसे बंदूक की दम पर शांत करा दे रहे थे। एक हाईजैकर कॉकपिट के अंदर जाता है और बंदूक तानकर पायलट को अपने इशारे पर प्लेन उड़ाने को कहता है। पायलट उनकी बात तो मान लेता है, लेकिन चुपके से एक इमरजेंसी बटन दबा देता है ताकि एटीसी तक प्लेन हाईजैक हो जाने की खबर पहुंच जाए। अब प्लेन हाईजैक होने की खबर Indian prime minister Indira Gandhi तक पहुंचती है तो वो तुरंत ही मीटिंग के लिए सभी को बुला लेती हैं। मीटिंग में सभी लोग फ्लाइट आईसीसी 691 के हाईजैक होने की गलती का इल्जाम सब एक दूसरे पर लगा रहे होते हैं, लेकिन यहाँ पर सबकी कुछ ना कुछ गलती नजर आ रही होती है। इंटेलिजेंस एजेंसी रॉ के एजेंट संतूक बताते हैं कि हमने कई बार लीड्स भेजी थी, लेकिन उन पर कभी भी ध्यान नहीं दिया गया, जिसके चलते आए दिन प्लेन हाईजैक होते रहते हैं। वो कहते हैं कि हमें नहीं पता कि किस ऑर्गेनाइजेशन ने इस हाईजैक को अंजाम दिया है, लेकिन एक आदमी है जो हाईजैकिंग के बारे में सब कुछ जानता है और वो कई सालों से इसी पर रिसर्च कर रहा है। पीएम इंदिरा गांधी उसका नाम पूछती हैं तो प्रोटोकॉल की वजह से संतूक उसका असली नाम नहीं बताता, बल्कि उसका कोड नेम बताता है जो कि होता है BellBottom. अब कहानी यहाँ फ्लैशबैक में शिफ्ट होती है, जहाँ हमें BellBottom यानी अंशुल मल्होत्रा की लाइफ को दिखाया जाता है कि कैसे उसने रॉ को ज्वाइन किया। अंशुल का दिमाग बहुत तेज था, वो कॉलेज में पढ़ाता भी था और यूपीएससी की तैयारी भी कर रहा था। अंशुल की फैमिली में उसकी बीवी राधिका और उसकी माँ थी और उसका एक बड़ा भाई भी था जो कि इंग्लैंड में अपनी फैमिली के साथ रहता था।
अंशुल की माँ जल्द ही अपने बड़े बेटे के पास जाने वाली थी, तो वो इंग्लैंड जाने के लिए काफी एक्साइटेड होती हैं। वो अंशुल के सामने अपने बड़े बेटे की ही तारीफ किया करती थी और ऐसे जताती थी कि उनका बड़ा बेटा उनके लिए सब कुछ है और वही उनका ख्याल रखता है। अंशुल उनकी बातों को सुनकर थोड़ा उदास होता था, लेकिन अपने माँ और भाई से नाराज नहीं होता था। अब अगले ही दिन माँ की इंग्लैंड जाने की फ्लाइट होती है, तो अंशुल और राधिका उन्हें छोड़ने के लिए एयरपोर्ट आए होते हैं। माँ के जाने से पहले अंशुल काफी इमोशनल हो जाता है क्योंकि वो उससे काफी दूर जा रही थी, लेकिन दिल पर पत्थर रखकर वो उन्हें बाय बाय बोलकर जाने देता है। वहीं पर हम एक आदमी को देखते हैं जो कि वो भी कहीं फ्लाइट से जा रहा होता है। जब वो अपना बैग चेकिंग के लिए डालता है तो उसमें बंदूक नजर आ रही होती है, लेकिन पुलिस वाला उस पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देता और लग रहा होता है कि जैसे वो आदमी से मिला हुआ हो। फिर कुछ ही टाइम बाद अंशुल को खबर मिलती है कि जिस फ्लाइट से उसकी माँ जा रही थी वही फ्लाइट हाईजैक हो गई है। वो भागते दौड़ते एयरपोर्ट जाता है, लेकिन वहां उसे कोई भी खबर नहीं मिलती। वो हर सरकारी दफ्तर के चक्कर काट रहा होता है, लेकिन उसे फ्लाइट की कोई भी जानकारी नहीं मिलती। तभी खबर आती है कि हाईजैकर्स ने एयरप्लेन को लाहौर में लैंड कराया है और पाकिस्तान की सरकार हाईजैकर से नेगोशिएट करने की कोशिश कर रही है। मंत्री जी बताते हैं कि पाकिस्तानी प्रेसिडेंट हाईजैकर्स को मनाने में कामयाब हो गए हैं और कुछ डिमांड्स मानने के बाद उन्होंने पैसेंजर्स को छोड़ने का फैसला ले लिया है। तो कल सुबह सभी लोग लाहौर से दिल्ली लाए जाएंगे। अब अगली सुबह अंशुल स्टेशन पहुंच जाता है और अपनी मां को हर जगह ढूंढने लगता है, लेकिन वो कहीं पर भी नहीं मिल रही होती। वो जब एक बोगी में जाता है तो उसे उसकी माँ मिल जाती हैं, लेकिन अफसोस कि वो जिंदा नहीं थी। अंशुल की माँ को अस्थमा था तो उनके साथ हमेशा इनहेलर रहता था, लेकिन शायद से हाईजैकिंग होने पर उन्हें इनहेलर नहीं मिला, जिसकी वजह से उनकी बेवजह मौत हो गई। उनका अंतिम संस्कार करने के लिए पूरा परिवार जमा होता है। तब अंशुल अपने बड़े भाई से कहता है कि माँ की चिता को तुम ही आग लगाओगे, क्योंकि सबसे ज्यादा प्यार तो वो तुम्हें ही करती थी। तब उसका भाई कहता है कि जब माँ मेरे यहाँ रहती थी तो वो हमेशा तुम्हारे बारे में ही कहा करती थी। माँ अपने दोनों बेटों से बहुत प्यार करती थी, लेकिन कभी उन्हें जताती नहीं थी। और ये सब बातें सुनकर दोनों को ही और भी ज्यादा रोना आ जाता है। अब सीन फिर प्रेजेंट में आ जाता है, जहां BellBottom पीएम इंदिरा गांधी के सामने मौजूद होता है और वो बताता है कि मेरी लीड्स के हिसाब से इस हाईजैकिंग का मास्टरमाइंड आईएसआई है। तभी वहां पर एक आदमी आता है और बताता है कि यह हाईजैकिंग पंजाब की आजादी दल ने की है और मेरे पास उसका सबूत है। वो आदमी एक वीडियो टेप टीवी में लगाता है जिसमें कि आजादी दल के लीडर का इंटरव्यू होता है, जिसमें वो कह रहा होता है कि जैसे मुस्लिम्स के लिए एक अलग देश बना है वैसे ही पंजाबियों के लिए भी एक अलग देश बना दिया जाए। आदमी कहता है कि आजादी दल के लीडर को हमने गिरफ्तार कर लिया था और वो अभी तिहाड़ जेल में है और शायद इसी को छुड़ाने के लिए प्लेन को हाईजैक किया गया है। इसी बीच BellBottom उनको टोकते हुए कहता है कि ये आजादी दल जैसे संगठन आईएसआई की कठपुतली होते हैं और इस हाईजैक के पीछे आईएसआई का ही हाथ है। वो बताता है कि आजादी दल के लीडर की जो भाषा है उससे पता चलता है कि वो भारत का नहीं बल्कि पाकिस्तानी पंजाबी है और हमें भटकाने के लिए आईएसआई ऐसी चीजें कर रही है ताकि हम इन्हीं सब में उलझे रहें और सही वजह ना पता कर पाएं। वो कहता है कि जितने भी अब तक प्लेन्स हाईजैक हुए हैं उन सब का एक पैटर्न है, वो सभी प्लेन को लाहौर में ही जाकर लैंड करते हैं और मेरी इंटेलिजेंस के हिसाब से इस बार भी प्लेन लाहौर में ही लैंड करेगा। तभी वहां पर एक आदमी आता है और बताता है कि प्लेन अमृतसर में लैंड हो चुका है। अब BellBottom ने जितनी भी बातें करी और जितना भी अपना दिमाग लगाया वो सब सभी लोगों के सामने गलत साबित हो जाता है, इसीलिए अब उसे नजरें झुकाते हुए वहां से जाना पड़ता है। अब सीन फिर से फ्लैशबैक में जाता है जहां हम देखते हैं कि अंशुल अपनी मां के गुजर जाने पर बहुत दुखी होता है और वो अपनी स्कूटर से कहीं पर जा रहा होता है। तभी उसके सामने एक गाड़ी आ जाती है और उसमें से कुछ लोग निकलकर जबरदस्ती अंशुल को पकड़ कर लेकर चले जाते हैं। अंशुल के मुंह से जब कपड़ा हटाया जाता है तब उसके सामने संतोख बैठा होता है। संतोख बताता है कि हम रॉ एजेंट्स हैं और हमारे एक टैलेंट स्पॉटर ने हमें तुम्हारी सारी जानकारी दी है और हमें लगता है कि हम एक दूसरे के काम आ सकते हैं। संतोख कहता है कि तुम्हारी माँ की नेचुरल डेथ नहीं हुई थी बल्कि उन्हें मारा गया था। जब प्लेन हाईजैक हुआ था तो उसका एसी बंद हो गया था जिसकी वजह से तुम्हारी माँ का दम घुटने लगा था और उन्होंने हाईजैकर से पर्स से इनहेलर मांगने की मांग की, लेकिन उन्होंने इनहेलर नहीं दिया बल्कि एक जगह पर ले जाकर उन्हें बैठा दिया और उनके ऊपर भारी कंबल डाल दिए जिसकी वजह से उनकी दम घुटने से मौत हो गई। जिस हाईजैकर ने ऐसा घिनौना घटिया काम किया था उसका नाम है दलजीत सिंह डोडी। अब ये सुनकर अंशुल के होश उड़ जाते हैं और वो अपने इमोशंस को काबू नहीं कर पाता और रोने लग जाता है। संतोख कहता है कि तुम्हारे पास कल सुबह पाँच बजे तक का टाइम है ये बताने के लिए कि तुम हमारे साथ काम करोगे या नहीं। अंशुल ने जो भी कुछ सुना था उसके बाद से उसका खून पूरी तरह से खौल उठा था और अब उसने ठान लिया था कि वो उस हाईजैकर को पकड़ कर रहेगा, इसीलिए वो रॉ में ज्वाइन होने के लिए हाँ कर देता है। अब अंशुल की रॉ में ट्रेनिंग शुरू हो जाती है। तभी उसे अपना कोड नेम BellBottom मिलता है। रॉ में यह सिस्टम होता है कि प्राइवेसी के चलते वो अपनी फैमिली को कुछ भी सच नहीं बता सकता था कि वो रॉ में काम करता है। काफी कड़ी मशक्कत और मेहनत के बाद BellBottom हर चीज में परफेक्ट होने लग जाता है और साथ ही साथ वो हाईजैकिंग की सारी जानकारी भी इकट्ठा कर रहा होता है। अंशुल की भाई को बेटी हुई होती है तो अंशुल लंदन जाने के लिए संतोख से परमिशन ले लेता है। अंशुल अब लंदन पहुंच जाता है और अपनी भैया भाभी के साथ गुरुद्वारे में पूजा कर रहा होता है। तभी अंशुल की नजर एक आदमी पर पड़ती है तो उसे फील होता है कि उसने उस आदमी को कहीं तो देखा है। अंशुल को याद आता है कि वो आदमी उन्हीं हाईजैकर्स में एक था जिसने उस प्लेन को हाईजैक किया था जिसमें उसकी माँ गई थी। अब BellBottom उस आदमी पर नजर रखने लग जाता है और उसके घर तक पीछा करता है। फिर वहीं आसपास बैठकर उनके घर पर नजर रख रहा होता है और उसे और भी हाईजैकर्स दिखाई पड़ते हैं। वो उन सबकी फोटोज क्लिक कर कर संतोख को भेज देता है तो संतोख तुरंत ही BellBottom से मिलने के लिए आ जाता है। उन चार हाईजैकर्स में से तीन हाईजैकर तो मिल गए थे, लेकिन मेन मास्टरमाइंड दलजीत सिंह डोडी का कोई भी पता नहीं चला था।
BellBottom बताता है कि डोडी कोई एंटी नेशनल ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा नहीं है, बल्कि वो आईएसआई एजेंट है जो कि इंडिया में आकर लोगों को भटकाने का काम करता है। पाकिस्तान बस दोस्ती का दिखावा करता है और उसी बात का फायदा उठाता है। hijackers प्लेन हमेशा लाहौर ले जाते हैं, फिर पाकिस्तान गवर्नमेंट उनसे नेगोशिएट करने का नाटक करती है। हम जब उनकी मांगे मांग लेते हैं तो hijackers को सजा देने का भी नाटक होता है। उन्हें सजा नहीं बल्कि उनकी पहचान मिटाकर किसी बाहर के शहर में रहने के लिए भेज दिया जाता है। BellBottom कहता है कि हमें इन चार hijackers को पकड़ना होगा, तभी हम खुलासा कर पाएंगे कि पाकिस्तान सिर्फ दोस्ती का नाटक करता है, बस और कुछ भी नहीं। अब BellBottom संतूक की टीम के साथ प्लान बनाता है और hijackers को पकड़ने के लिए बिल्डिंग में घुसने लगता है। उस बीच BellBottom को एक लड़की जाते हुए दिखाई पड़ती है, लेकिन वो उस पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देता और आगे बढ़ जाता है। वो सभी लोग hijackers के रूम में घुस जाते हैं और उन पर हमला कर देते हैं। काफी हाथापाई होने के बाद आखिरकार वो तीन hijackers को पकड़ ही लेते हैं, लेकिन दलजीत सिंह डोडी उन्हें वहां नहीं मिलता। तभी BellBottom का दिमाग टनकता है और उसे याद आता है कि जो लड़की उसके पास से गुजरी थी वही दलजीत सिंह डोडी था, जो लड़की बनकर वहां से निकल गया था। BellBottom जब खिड़की से झांक कर देखता है तो डोडी नीचे खड़ा उसे देख मुस्कुरा रहा होता है, लेकिन BellBottom अब कुछ भी नहीं कर सकता था क्योंकि वो उसकी पहुंच से काफी दूर जा चुका था। अब सीन फिर प्रेजेंट में आ जाता है, जहां पर पीएमओ ऑफिस में सभी लोग फ्लाइट हाईजैक की चर्चा कर रहे होते हैं कि तभी एक आदमी आकर बताता है कि फ्लाइट अमृतसर से टेक ऑफ करके लाहौर जाकर लैंड हुई है। BellBottom ने जो बात कही थी वो अब सच साबित हो गई थी, इसीलिए अब उसे वापस बुला लिया जाता है। अब फ्लाइट लाहौर लैंड हुई थी तो पाकिस्तान प्रेसिडेंट का कॉल पीएम इंदिरा गांधी के पास आने ही वाला था और हर बार की तरह इस बार भी पाकिस्तान खुद ही नेगोशिएट करने की ही बात करने वाला था। BellBottom कहता है कि हमें इस बार पैटर्न को तोड़ना चाहिए और पाकिस्तान को नेगोशिएट करने की परमिशन नहीं देनी चाहिए, वरना फिर से उनकी ही डिमांड्स माननी होंगी। अब वहां पर बैठे लोग और BellBottom के बीच बहसबाजी शुरू हो जाती है क्योंकि BellBottom ने जो कहा था उससे कई चीजें बिगड़ सकती थीं, लेकिन पीएम इंदिरा गांधी उस पर भरोसा करती हैं और पाकिस्तान के प्रेसिडेंट को नेगोशिएट करने की परमिशन नहीं देती। अब BellBottom सबको अपना प्लान बताता है कि जो प्लेन हाईजैक हुआ है उसमें उतना फ्यूल नहीं होगा कि वो कहीं और दूर ले जा सकें, इसीलिए शायद से वो प्लेन को दुबई ले जा सकते हैं क्योंकि उस देश की सरकार हमेशा नेगोशिएट करने में आगे रहती है। वहीं पाकिस्तानी सरकार तो हाईजैकर से मिली ही हुई थी, तो वो भी प्लान बना रहे होते हैं कि हमें प्लेन को कहीं और लैंड कराना होगा ताकि फिर से नेगोशिएशन की बात चल सके, क्योंकि आखिरकार प्लान तो पाकिस्तान का ही था। अब पाकिस्तान का एक ऑफिसर हाईजैकर से मिलने के लिए जाता है और बताता है कि इंडिया ने नेगोशिएट करने से मना कर दिया है। अब जो हाईजैकर था वो घबरा जाता है क्योंकि उसने जो सोचा था उस हिसाब से चीजें नहीं हो रही थी, इसीलिए वहां पर अब किसी दूसरे आदमी को आगे का काम संभालने के लिए बुलाया जाता है। वो आदमी कोई और नहीं बल्कि दलजीत सिंह डोडी होता है। अब वहीं BellBottom को पता चल गया था कि प्लेन को अब दुबई में ही लैंड करवाया जाएगा, इसीलिए वो एजेंट संतूक के साथ मिलकर प्लान बनाने लगता है। BellBottom बताता है कि हम कुछ ऐसा करने वाले हैं जो इस देश में कभी भी नहीं हुआ और उसका नाम होगा मिशन मिराज। इस मिशन में हम दूसरे देश में जाकर अपने देश के लोगों को बचाएंगे और उन hijackers को पकड़ के भी लाएंगे।
वहीं पर बैठे दो मिनिस्टर BellBottom की बातों से एग्री नहीं कर रहे होते और कहते हैं कि हमें नेगोशिएशन करके ही सिचुएशन को संभालना चाहिए। BellBottom उनकी बातों को नहीं सुनता, बल्कि उन दोनों मिनिस्टर्स को ही अपने मिशन में शामिल कर लेता है और कहता है कि ये मेरा मिशन है तो इसे मैं ही हैंडल करूंगा। एजेंट संतूक इंडिया में रहकर ही सारी चीजों को संभालने वाले थे। वहीं BellBottom अपनी टीम के साथ दुबई के लिए रवाना हो जाता है। अब दुबई एयरपोर्ट में एकदम हलचल मच जाती है क्योंकि एक हाईजैक्ड प्लेन लैंड होने की परमिशन मांग रहा था। अब प्लेन को लैंड करने की परमिशन देनी ही पड़ती है क्योंकि hijackers का कोई भी भरोसा नहीं था कि वो क्या कर दें। BellBottom अपनी टीम के साथ दुबई पहुंच जाता है, जहां पर उसे अदीला रहमान नाम की एजेंट मिलती है जो उनकी वहां पर मदद करने वाली थी। वहीं एक पाकिस्तानी मिनिस्टर भी दुबई पहुंच गया था ताकि वो वहीं से hijackers को सारे कमांड दे सके। मिनिस्टर से कमांड लेने के बाद दलजीत एटीसी से कांटेक्ट करता है और कहता है कि हमें दुबई से कोई भी दुश्मनी नहीं है, मैं बस ये चाहता हूँ कि हमारी मांगे इंडिया तक पहुंचा दी जाएं, नहीं तो प्लेन में लाशें ही लाशें बिछ जाएंगी। BellBottom भी दलजीत की बातें सुन रहा होता है। तब उसे फील होता है कि उसने ये आवाज कहीं तो सुनी है। थोड़ी बहुत तहकीकात करने के बाद उसे समझ आता है कि प्लेन में hijackers में से एक दलजीत सिंह डोडी भी है। अब तभी वहां पर दुबई के कमांडिंग ऑफिसर मुख्तार सभी लोगों से मिलने के लिए आते हैं। मिनिस्टर राव कहते हैं कि हम यहाँ पर एक covert mission करना चाहते हैं तो उसके लिए हमें परमिशन चाहिए होगी। मिस्टर मुख्तार कहते हैं कि ये चीजें मेरे हाथ में नहीं है, इस चीज की परमिशन हाई अथॉरिटीज ही दे सकती हैं। अब BellBottom प्लेन में अपने दो एजेंट्स को भेजने की बात करता है ताकि वो देख सके कि सभी लोग महफूज हैं या नहीं। तो इस चीज को करने के लिए मिस्टर मुख्तार मान जाते हैं। बातचीत के बाद डोडी भी चेकिंग के लिए प्लेन में आने की परमिशन दे देता है। प्लेन के अंदर एजेंट सांड और डॉलर जाने वाले थे, लेकिन तभी हाईजैकर सिर्फ एक को ही आने की परमिशन देता है तो एजेंट डॉलर अंदर चला जाता है। कोड वर्ड का इस्तेमाल करके एजेंट डॉलर बता रहा होता है कि प्लेन में कितने hijackers हैं। प्लेन का लगेज डक्ट खुला हुआ था तो एजेंट सांड वहीं से प्लेन के अंदर एंट्री लेने का सोचता है, लेकिन तभी पाकिस्तानी मिनिस्टर को पता चल जाता है कि कोई ऐसा करने वाला है तो वो डोडी को तुरंत फोन करके बता देता है। तो वो लगेज डक्ट को बंद कर देता है, जिससे कि BellBottom का प्लान थोड़ा सा फेल हो जाता है। अब वहां पर टीम से मिलने के लिए दुबई के गवर्नमेंट ऑफिसर आते हैं क्योंकि उन्हें खबर मिली थी कि इंडिया से आए लोग कवर्ट ऑपरेशन करना चाहते हैं। ऑफिसर कहता है कि चाहे तो हम भी कवर्ट ऑपरेशन कर सकते हैं, लेकिन हमारे लिए इंसान की जान ज्यादा मायने रखती है, इसीलिए इस ऑपरेशन की परमिशन हम नहीं दे सकते और अगर आपको कुछ करना है तो हाईजैकर से नेगोशिएट करके ही प्रॉब्लम को सॉल्व करिए। BellBottom का एक और प्लान था कि इंडियन आर्मी वहां आकर चुपके से एक मिशन करेगी, लेकिन पाकिस्तानी मिनिस्टर को इस बात की भी जानकारी मिल जाती है तो वो दुबई के ऑफिसर को बता देता है। अब जिस शिप में इंडियन आर्मी आ रही थी उसे दुबई के अंदर एंट्री नहीं दी जाती, जिससे कि दूसरा प्लान भी फेल हो जाता है। जो मिनिस्टर BellBottom के साथ आए हुए थे वो अब नेगोशिएशन की बात करने लग जाते हैं और कहते हैं कि अब यही एक तरीका बचा है, वरना और कुछ किया तो सिविलियंस की जान भी जा सकती है। अब मिनिस्टर राव और मिस्टर खान दोनों ही नेगोशिएशन के लिए प्लेन के अंदर एंट्री ले लेते हैं, जहां पर उनकी मुलाकात डोडी से होती है।
डोडी अपनी डिमांड्स रखता है कि इंडियन जेल में जो हमारे पांच साथी कैद हैं उन्हें यहाँ लाया जाए और हमारे जो भी क्रिमिनल रिकॉर्ड्स हैं वो खत्म कर दिए जाएं। हमें लंदन जाने के लिए एक प्लेन भी दिया जाए और एक मिलियन पाउंड भी देने की डिमांड रखता है। मिनिस्टर जब उनकी डिमांड सुनकर जाने लगते हैं तभी डोडी मिस्टर खान को रोक लेता है ताकि इंडिया पर उसकी बातें मानने का और भी प्रेशर बन जाए। अब जो भी BellBottom ने प्लान बनाए थे वो सभी फेल हो चुके थे और अब नेगोशिएशन ही आखिरी रास्ता बचा था, इसीलिए उसका चेहरा एकदम उदास हो जाता है और वो भी नेगोशिएशन करने की बात पर राजी हो जाता है। वो अदीला रहमान से अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग में जाने की मांग करता है जो कि हाईजैक हुए प्लेन के पास ही थी, ताकि वो पैसेंजर्स की सेफ्टी को देख सके। अदीला सभी लोगों को उस लोकेशन पर लेकर जा रही होती है कि तभी BellBottom एक बहुत बड़ा खुलासा करता है। यहाँ हमें पता चलता है कि अदीला उनकी मदद नहीं कर रही थी बल्कि वो पाकिस्तानी मिनिस्टर से मिली हुई थी और उसे सारी जानकारी दे रही थी और इसीलिए BellBottom के सारे प्लान्स फेल होते जा रहे थे। अदीला वहां से भागने की कोशिश करती है लेकिन BellBottom उसे पकड़कर वहीं बांधकर अपने मिशन को पूरा करने निकल जाता है। जो डिमांड्स डोडी ने रखी थी वो सारी पूरी कर दी जाती हैं और उसके साथ ही उसके पास वापिस आ जाते हैं। अब वहां पर उसका लंदन जाने वाला प्लेन भी आ जाता है तो डोडी अपने साथियों के साथ हाईजैक प्लेन को छोड़कर लंदन वाले प्लेन पर जाने लगता है। उसी वक्त वहां पर धूल भरी भयंकर आंधी आ जाती है जिसमें कि कुछ भी दिखाई नहीं पड़ रहा होता। इस बात की जानकारी किसी को भी नहीं थी क्योंकि BellBottom ने दुबई एयरपोर्ट की वेदर रिपोर्ट बदल दी थी, लेकिन वो पूरी तैयारी के साथ आया हुआ था। अब BellBottom और उसकी टीम डोडी और उसके साथी को पकड़ने के लिए उनका पीछा करने लग जाती है। डोडी के साथियों को उस धूल भरी आंधी में कुछ भी नहीं दिख रहा होता, जिसके चक्कर में वो अपना रास्ता भूल जाते हैं और इस बात का फायदा उठाकर BellBottom उन्हें पकड़ लेता है और उस धूल भरी आंधी में उनको धूल चटा देता है। BellBottom एक और हाईजैकर को पकड़ने में कामयाब हो जाता है और उसे भी मार पीट कर सही कर देता है। अब रॉ की टीम डोडी की गाड़ी पर भी हमला कर देती है और बाकी हाईजैकर्स को भी अपने कब्जे में ले लेती है। वहीं अब अदीला को होश आ जाता है और वो दुबई के कमांडिंग ऑफिसर को BellBottom के सारे प्लान्स बता देती है। डोडी अब BellBottom के हत्थे चढ़ जाता है और BellBottom उसे खूब धो धो के मारता है क्योंकि उसके अंदर अपनी माँ की मौत का गुस्सा भरा हुआ था। वो उसकी सांस बंद करके उसको एहसास दिलाता है कि उसने उसकी माँ को कितनी बेरहमी से मारा था। जितने भी हाईजैकर्स मौजूद थे वो सभी लोग पकड़े गए थे। तो अब BellBottom सभी पैसेंजर्स और हाईजैकर को पकड़कर प्लेन से रवाना हो रहा होता है, लेकिन दुबई के कमांडिंग ऑफिसर प्लेन उड़ाने की परमिशन नहीं देते। ऑफिसर कहता है कि तुमने हमें धोखा दिया है, इसीलिए प्लेन अगर यहाँ से उड़ा तो हम उसे हवा में ही शूट कर देंगे। BellBottom कहता है कि जान बचाना धोखा नहीं है, बल्कि अपने फायदे के लिए मासूमों की जान को खतरे में डालना धोखा है। वो ऑफिसर को बताता है कि दुबई एयरपोर्ट में काम कर रही अदीला रहमान धोखेबाजी कर रही है और वो पाकिस्तान से मिली हुई है। ऑफिसर उसकी बातों को सुनता है और उससे कन्विंस हो जाता है, जिसके चलते वो उड़ान भरने की परमिशन दे देता है। अदीला रहमान ने जो धोखेबाजी की थी उसके लिए उसको पकड़ लिया जाता है और वहीं एयरप्लेन इंडिया के लिए रवाना हो जाता है। पाकिस्तान का जो दहशत फैलाने और अपने लोगों को छुड़ाने का प्लान था वो पूरी तरह से धरा का धरा रह जाता है। अब प्लेन इंडिया वापस आ जाता है और उन सभी हाईजैकर्स को जेल भेज दिया जाता है।
जब पैसेंजर्स अपनी फैमिली से मिलते हैं तो बहुत ही ज्यादा खुश होते हैं, क्योंकि जिस मंजर से वो गुजरे थे वहां से वापस आना बहुत बड़ी बात थी। BellBottom यानी अंशुल मल्होत्रा उन सभी को खुश देखकर काफी इमोशनल हो जाता है और अपनी माँ को याद करने लग जाता है और ऐसा फील करने लगता है कि उसकी माँ भी जैसे उस प्लेन से वापस आ गई हो। अब अंशुल घर वापस आ जाता है तो उसकी वाइफ उसे देखकर काफी खुश होती है। तभी यहाँ पर एक राज खुलता है कि उसकी बीवी भी एक रॉ एजेंट है और उसी ने अंशुल का नाम रॉ में दिया था, क्योंकि वही रॉ में एज ए टैलेंट स्पॉटर का काम करती थी। और इसी राज के साथ मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों, इस मूवी में हमें जो भी कहानी बताई गई है वो सच्ची घटना से आधारित है, लेकिन कुछ सीन्स मूवी में अलग से ऐड किए गए हैं ताकि वो एक प्रॉपर मूवी बन सके। इस मूवी को जब आप देखेंगे तो आपको बेबी, हॉलिडे या स्पेशल 26 जैसी मूवीज की याद आ सकती है, क्योंकि अक्षय कुमार ने जो इसमें एक्टिंग की है वो उन मूवीज के किरदार के जैसे सेम ही नजर आती है। बेशक मूवी काफी अच्छी है, लेकिन एक्टिंग आपको बिल्कुल भी नई देखने को नहीं मिलेगी। इस मूवी में ज्यादा कुछ भी समझाने को नहीं है क्योंकि सब कुछ इसमें क्लियर है। मैं अब भी यही कहूंगा कि इस साल अब तक जितनी भी देशभक्ति से रिलेटेड मूवी आई है उसमें से शेरशाह ही मुझे पसंद आई है और अब तक कोई और मूवी शेरशाह को टक्कर देने में कामयाब नहीं हो पाई है। अगर आप इस मूवी को देखना चाहते हैं तो इसे अमेज़न प्राइम पर देख सकते हैं, क्योंकि ये वन टाइम वॉच मूवी तो है ही। तो ये था एक्सप्लेनेशन BellBottom movie का। आपको मूवी और मेरा एक्सप्लेन करना कैसा लगा ये कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसे ही आने वाली वीडियोस देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें, जिससे कि आपको नई वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करें, आपके लाइक और कमेंट से मुझे और भी वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिलता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा, बाय बाय और नमस्ते।